ओम शांति। पाँच तारीख की मुरली का सार है। बाबा ने आज हम बच्चों को शांति के बारे में खास करके कहा कि जैसे संसार में लोग सिर्फ ओम कहते हैं, पर बाबा ने कहा कहना तो ओम शांति चाहिए, क्योंकि ओम का अर्थ होता है भगवान, लेकिन ओम शांति का अर्थ है कि मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ और शांति धाम की रहवासी हूँ। संसार में आज भले शांति के लिए बहुत भटकते हैं, शांति मांगते हैं, क्योंकि इस संसार में तो बहुत अशांति है, क्योंकि ये रावण का राज्य है। तो बाबा ने कहा जहाँ रावण का राज्य होगा असुरों को कहीं पर भी शांति नहीं मिलेगी, चाहे घर हो दुकान हो, जहाँ जाएंगे वहाँ अशांति होगी, क्योंकि पांच विकारों के कारण ही अशांति फैलती है। और रावण क्या है वो भी संसार नहीं जानता। और बाबा इस समय हमें इतना अखुट खजाना दे देते हैं कि जो 21 जन्मों के लिए बाबा ने कहा कि जैसे संसार में जो है नई नई आत्माएं आती है तो नए नए पत्ते निकलते हैं तो उनकी महिमा हो जाती है, और उनकी महिमा के कारण लोग उन्हें हीरे या सोने में वज़न करते हैं। पर बाबा ने कहा आत्मा केवल इस समय वो थोड़ा सा सुख भोग लेगी, लेकिन आज वज़न किया कल शरीर छोड़ दिया तो वो धन तो किसी काम में भी नहीं आया। लेकिन यहाँ बाबा हमें क्या करते हैं, जब नई सृष्टि रचते हैं तो हम बच्चे उनके कार्य में मददगार बनते हैं, तो हम अपना सब कुछ बाबा के कार्य में सफल करते हैं। इसलिए बाबा हमें उसके रिटर्न में 21 जन्मों के लिए अकूट खजानों में ऐसा वज़न करते हैं जो कभी भी हमारा धन नहीं कूटता, दुख नहीं आता और कभी भी अकाली मृत्यु नहीं होती है। तो इसलिए बाबा ने कहा बाबा हमें अपने बच्चों को ऐसे विशेष तौर पर अखुट खजानों से वज़न करते हैं और हम ईश्वर के मददगार भी बनते हैं। अब हम पहले थे रावण के मददगार, तो बाबा ने कहा इस समय ईश्वर के द्वारा ही सारे संसार को सदगति मिलती है और हमें ज्ञान का तीसरा नेत्र भी मिला हुआ है। बाबा ने कहा सुखधाम में ना तो कभी कोई गाली देगा ना कोई गंदी चीज़ खाएगा। यहाँ तो बाबा ने कहा बहुत गंदी चीज़ें खा लेते हैं इंसान। हाँ, और ये समय है जो महिमा गाते हैं, किसी की दबी रही धूल में, किसी का राजा खाए, किसी का चोर लूट के ले जाए, और किस कुछ एक का ही होता है जो धनी के नाम पे सफल होता है। तो बाबा ने कहा ये वही समय है जहाँ हमें अपना सब कुछ सफल करना है, क्योंकि इन आँखों से, क्योंकि कई दिनों की मुरली से बाबा आँखों के बारे में बहुत सावधान करते हैं। बाबा ने कहा इन आँखों से जो कुछ देखते हैं तो शरीर सहित सब भस्म हो जाएगा। क्योंकि बाबा ने कहा हम इस शरीर से दूसरों का शरीर भी देखते, खुद का शरीर भी है, हर चीज़ है, पूरी दुनिया है। तो बाबा कहते ये सब कुछ ही ख़त्म हो जाएगा। पहले साक्षात्कार होता था दिव्य दृष्टि के द्वारा, तो बहुत बच्चों को साक्षात्कार होता था, लेकिन बाबा ने अभी साक्षात्कार का पार्ट बंद कर दिया है। पर अंत में बाबा हमेशा ये ज़रूर कहते हैं कि जैसे जैसा अंत आता जाएगा फिर से साक्षात्कार का पार्ट वापस खुल जाएगा। तो यहाँ तो हम भले गीत गाते हैं कि भाई तुम माता पिता, तो लेकिन बाबा कहते हैं आप बच्चों ने बाबा को भी क्या कर लिया, अपना बच्चा बना लिया जादूगरी से, उनको अपना वारिस बना लिया, जिससे हम बाबा को इस एक जन्म में अपना वारिस बनाते हैं तो बाबा 21 जन्म हम पे बलिहार जाते हैं, वो हमें अपना वारिस बनाते हैं। जैसे संसार में कहा बाबा ने कि कृष्ण के मुख में माखन का गोला दिखाते हैं। बाबा ने कहा एक तो जो क्रिश्चियंस थे वो पूरे संसार पर उनका अधिकार था, अर्थात वन थर्ड जैसे हम कह सकते हैं या थ्री फोर्थ। तो लेकिन बाबा ने कहा कि जैसे वो क्या करते थे, राज्य करने के लिए एक दूसरों को लड़ाकर खुद माखन खा गए। तो लेकिन बाबा कहते एक समय ऐसा आएगा कि जब वो आपस में लड़ेंगे और सारी विश्व की बादशाही जो है वापस श्री कृष्ण के हाथ में आ जाएगी। और आज भी ड्रामा ने, ड्रामा के पार्ट को बाबा ने पार्ट को पक्का कराया, क्योंकि आज जो कुछ हो रहा है वो सब कुछ ड्रामा अनुसार ही होता है। ड्रामा में साक्षात्कार होने का है तो होगा। साक्षात्कार भी दुनिया में भी कई ऐसे होते हैं जो रिद्धि सिद्धि के द्वारा भी कर लेते हैं, लेकिन बाबा कहते उस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं है। इसी समय है बाबा ने कहा तीन लोकों के बारे में भी बताया, ब्रह्मांड किसे कहा जाता है और ये दुनिया जो विश्व किसे कहा जाता है। विश्व बाबा कहते हैं ये धरती, बाकी ब्रह्मांड तो जो है परम धाम को कहा जाता है। बाकी सूक्ष्म वतन के बारे में बाबा ने कहा कि पाँच हज़ार वर्ष तक तो सूक्ष्म वतन का नाम भी नहीं होता, क्योंकि बाबा जब परम धाम से आते हैं तब सूक्ष्म वतन की रचना करते हैं। तो जैसे हम सब आत्माएं वापस चली जाएंगी तो सूक्ष्म वतन मर्ज हो जाएगा फिर तो। तो देवताएं भी बाबा ने कहा नॉर्मल होते हैं, दो भुजाएं वाले होते हैं, चार आठ भुजा वाले कभी नहीं होते हैं। इस समय हम बच्चों को बाबा इतना ज्ञान की स्पष्टता देते हैं कि जिस श्रीमत पर हम चलते हैं तो एक तो हमें दुख नहीं होगा, दूसरी कभी अकाल मृत्यु नहीं होगी। दुनिया तो आज मौत से बहुत डरती है, डरते भी है और रोते भी है। लेकिन हम बच्चों को उल्टा इसका क्या होता है, खुशी होती है कि हम जा कर के प्रिंस प्रिंसेस बनेंगे। और बाबा ने कहा कि बाबा ही जादूगर भी है, सौदागर भी है, रत्नागर भी है। और बाबा ने कहा कि हाँ, बाबा ने साक्षात्कार का पाठ क्यों बंद कराया? क्योंकि उससे कई बार क्या होता है, माया की प्रवेशता के बहुत चांसेस होते हैं। कहीं ऐसे माया आ जाती है कि आत्मा को पता ही नहीं लगता कि वो योग में बैठी है और पता नहीं कहाँ गुम हो गई, माने एक सुन्न अवस्था हो जाती है। इसलिए बाबा कहते हैं कई बार इसमें माया बहुत आती है, इसलिए उसमें सावधान भी होना चाहिए। तो हमें इस समय बाबा पढ़ाते हैं, ये बात बहुत पक्का हो जाना चाहिए कि वही हमारा पिता भी है, शिक्षक भी है और सदगुरु भी है। और हमें अपने भाग्य का नशा भी होना चाहिए कि हम जन्म जन्मांतर के पद्मा पदम पति बनते हैं। और बाबा ने आकर के क्या किया, बाबा जो है संगम युग में आकर के उनका अपना शरीर तो है नहीं, बाकी बाबा कहते हैं मैं जिस शरीर में प्रवेश करता हूँ वो भाग्यशाली रथ है, भागीरथ है। एक तो बाबा कहते हैं ब्रह्मा का जो शरीर है ना, पुरानी जूती भी बाबा कहते हैं, और कहा ये लॉन्ग बूट पहना है मैंने। तो बाबा कई बार ब्रह्मा बाबा भी कहते थे कि देखो बच्चे, आप लोग तो जवान हो, आप तो मेरे से भी जास्ती पढ़ करके ऊंच पद पाना चाहिए, पर एक तरफ शिव बाबा भी है तो उसकी मदद मिल जाती है, घड़ी घड़ी बाबा की याद आ जाती है। देखो ब्रह्मा बाबा कहते हैं मैं तो चलो शिव बाबा के साथ सो भी जाता हूँ, परंतु बाबा बाबा को गले तो नहीं लगा सकता ना, तो क्योंकि जिस शरीर में आए तो उसको कैसे ब्रह्मा बाबा शिव बाबा को गले लगाएंगे। तो इसलिए बाबा कहते हैं कि तुम बच्चे तो मुझसे भी बहुत भाग्यशाली हो, कम से कम आप जिस शरीर में शिव बाबा आए उसको बाकी तो पहन सकते हो, गले तो लगा सकते हो। ब्रह्मा बाबा कहते हैं मेरा तो ये नसीब भी नहीं है, तुम बच्चे तो बहुत लकी सितारे हो। तो शिव बाबा कहते, एक तो ब्रह्मा बाबा की बात थी, अब शिव बाबा कहते बच्चे तुम मेरे से भी लकी हो, क्योंकि आप तो पढ़कर विश्व के मालिक बनते हो, मैं थोड़ी बनता हूँ, आप तो ब्रह्मांड के भी मालिक बन जाते हो। और बाबा कहते देखो चलो, पर मेरे पास दिव्य दृष्टि की चाबी है ना। और बाबा ये भी कहते हैं कि आप चक्रवर्ती महाराजा महारानी बनते हो, मैं थोड़ी बनता हूँ। तो ऐसे बाबा ने हम बच्चों से बात किया। बाकी बाबा कहते हैं भक्ति मार्ग की सामग्री बहुत है, परंतु ज्ञान का सागर तो मैं ही हूँ।
वरदान है, माया के रॉयल रूप के बंधनों से मुक्त, विश्वजीत जगजीत भव। देखो माया कैसे आती है, माया का रॉयल रूप समझाया बाबा ने। मेरा पुरुषार्थ, मेरी इन्वेंशन, मेरी सर्विस, मेरी टचिंग, मेरे गुण अच्छे हैं और मेरी निर्णय शक्ति भी बहुत अच्छी है। यह मेरापन ही माया का रॉयल रूप है। और माया ऐसा जादू मंत्र कर देती है जो तेरे को भी मेरा बना देती है। इसलिए अब ऐसे अनेक बंधनों से मुक्त बन, एक बाप के संबंध में आ जाओ तो माया जीत बन जाएंगे। माया जीत ही प्रकृति जीत, विश्व जीत व जगत जीत बनते हैं। वही एक सेकंड के अशरीरी भव के डायरेक्शन को सहज और स्वतः ही कार्य में लगा सकते हैं। स्लोगन, विश्व परिवर्तक वही है जो किसी के नेगेटिव को भी पॉजिटिव में बदल दे। ओम शांति।